शाहरुख खान का बेटा आर्यन किस तरीके से ड्रग्स को छुपाकर समुद्री जहाज़ पर चढ़ता है, क्या आपको वो तरीका पता है? जी हाँ, मैं आपके सामने वो वीडियो रखने वाला हूँ जिस वीडियो में साफ़ तौर से दिखाई दे रहा है कि आर्यन किस तरीके से ड्रग्स को छुपा रहा है, कहाँ पर छुपा रहा है, पूरा वीडियो लीक हुआ है। और बताया जा रहा है कि यही वीडियो आर्यन खान को जेल की हवा खिलाने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, किस तरीके से शाहरुख खान का बेटा पूरी दुनिया में बदनाम हो चुका है, वो बदनाम तो हुआ ही, उसके अलावा जिस तरीके की खबरें आ रही है उस खबर को जानना और समझना ज़रूरी है कि बॉलीवुड में ड्रग्स का जो गंदा खेल चल रहा है उस खेल का आखिर मास्टरमाइंड कौन है। आर्यन खान जिस तरीके से समुद्री जहाज़ से गिरफ़्तार हुआ, ये वाकई में अहम है और गिरफ्तारी के बाद बताया जा रहा है कि कई बड़ी मछलियाँ अब गिरफ़्तार हो सकती है। तो मैं ज़िक्र कर रहा हूँ आर्यन खान के बारे में। आखिर आर्यन खान ने कहाँ पर ड्रग्स छुपाया था, वो वीडियो लीक हुआ है। मैं आपको पूरा वीडियो दिखाने जा रहा हूँ और बताने जा रहा हूँ कि आर्यन कितना सातिर है और ये काम कितने वक्त से लड़का कर रहा था। दोस्तों, किस तरीके से उस जहाज़ पर छापा मारा गया, एनसीबी के अधिकारी आखिर समुद्र के बीच में कैसे गए, वो भी एक दो लाइन में जान लीजिए और उसके बाद मैं आपको वो वीडियो दिखाऊँगा जिस वीडियो में साफ़ तौर से ज़ाहिर हो रहा है कि आर्यन खान ड्रग्स को छुपा रहा है और वो भी चश्मे के नीचे। जी हाँ, आर्यन खान किस तरीके से वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड को चकमा देकर जहाज़ में घुसता है और जहाज़ में ड्रग्स की पार्टी चलती है और उस पार्टी में कई बड़े लोग भी मौजूद रहते हैं। लेकिन उसके अलावा वो जानकारी भी मैं आपको दूँगा कि उनका दोस्त, जी हाँ, उनका दोस्त भी ड्रग्स लेकर किस तरीके से उस जहाज़ में घुसता है और एनसीबी को कैसे खबर चलती है, बीच समुद्र में एनसीबी कैसे पहुँच जाती है और आर्यन खान को गिरफ़्तार करके अपने पंजे में ले लेती है। जी हाँ, पूरा वीडियो लीक हुआ है। मैं आपको सबसे पहले एक दो लाइन में यह बता देता हूँ कि एनसीबी ने आखिर कौन सा हथकंडा अपनाया था जो कि वो जहाज़ पर चली गई। जी हाँ, एनसीबी के अधिकारियों ने वहाँ का टिकट लिया था। जी हाँ, जब जब आर्यन खान उस जहाज़ पर चढ़ रहे थे तो उसी के साथ एनसीबी के अधिकारी भी, एनसीबी के एजेंट भी वहाँ पर चढ़ गए टिकट कटाकर एक यात्री के रूप में। और किसी को कानो कान इस बात की खबर नहीं थी कि एनसीबी के अधिकारी भी इस जहाज़ पर है और जिनकी पैनी नज़र ड्रग्स के माफियाओं और नशेड़ियों पर है, और वो नशेड़ी आर्यन खान था। जी हाँ, कई दिन पहले से इन पर नजर एनसीबी बनाई हुई थी, लेकिन सफलता नहीं मिल रही थी। और पक्की खबर जब आई कि गोवा से मुंबई, फिर मुंबई से गोवा आने वाले उस क्रूज शिप में आर्यन खान सवार है और वहाँ पर पार्टी हो रही है, पार्टी होने वाली है, ड्रग्स भी अंदर ले जाया जा चुका है। करीब करीब 1400 लोग उस शिप में मौजूद थे, लेकिन आठ लोगों को ही गिरफ़्तार किया गया है। इसकी भी मैं आपको जानकारी दूँगा आखिर आठ लोग वो कौन है, और उसमें एक लड़की की भी गिरफ्तारी हुई है जिसके बारे में पूरी तरीके से इंटरनेट पर चर्चा है। वो जानकारी भी मैं आपके सामने लीक करूँगा। दोस्तों, आपके नॉलेज में कौन कौन सा वो तरीका है जिसके ज़रिए ड्रग्स को छुपा कर कहीं ले जाया या फिर लाया जा सकता है? दो तीन तरीके पता होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि आर्यन खान ने अपने चश्मे के नीचे ड्रग्स को छुपाकर वो लड़का शिप में सवार हो गया, यात्री बनकर सवार हो गया, लेकिन उसको कानो कान इस बात की खबर नहीं थी कि एनसीबी के अधिकारी भी उनके पीछे पीछे आ रहे हैं। लेकिन एनसीबी के अधिकारी को भी इस बात की खबर नहीं लग पाई कि इनके चश्मे के नीचे ड्रग्स है। ड्रग्स सेवन करने के बाद ही उनको गिरफ्तार किया गया। चलिए मैं आपको बताता हूं कि आखिर वो कौन सा वीडियो है जिसके बारे में लगातार चर्चा चल रही है कि उस वीडियो में साफ तौर से जाहिर हो रहा है कि आर्यन खान चश्मे के नीचे ड्रग्स छुपाकर रखता हुआ दिख रहा है और वो ड्रग्स लेकर किस तरीके से शिप के अंदर जाता है, क्रूज शिप के अंदर जाता है, जहां पर पार्टी होने वाली थी। और पार्टी एक दो घंटा नहीं बल्कि बताया जा रहा है कि तीन दिनों तक ये पार्टी चलने वाली थी। गोवा से मुंबई, मुंबई से गोवा और पूरे रास्ते में बस पार्टी ही पार्टी चलने वाली थी। और एनसीबी, एनसीबी को इस बात की भनक और महक लग गई कि यहीं पर, यहीं पर आर्यन खान गिरफ्तार होगा, यहीं पर ड्रग्स की पार्टी होगी। जी हां, अब तक तो वो खबर पहुंच गई होगी कि किस तरीके से आर्यन खान का बॉलीवुड के कई बड़ी सेलिब्रिटी ने सपोर्ट कर दिया है। जी हां, अच्छा काम करे तो सपोर्ट करना अच्छी बात है, लेकिन ड्रग्स मामले में गिरफ्तारी के बाद आर्यन खान का सपोर्ट कई गंभीर सवाल पैदा करते हैं। सलमान खान और सुनील शेट्टी ने इनका पूरी तरीके से समर्थन कर दिया और यहां तक कि सलमान खान शाहरुख खान के घर चले गए। ऐसा लग रहा है कि किसी इंसान की मौत हुई है, आखिरी दर्शन करने गए हैं, उनके परिवार को दिलासा देने गए हैं। ये वाकई में गंभीर मामला है, लेकिन मैं आपको ये बात बताने जा रहा हूं कि आखिर उस रात में हुआ क्या था। जी हां, आर्यन खान किस तरीके से पकड़ाया और उनका ड्रग्स कैसे पकड़ाया। चलिए एक दो लाइन में पहले ये बताते हैं और पूरा वीडियो दिखाते हैं कि किस तरीके से इंटरनेट पर वायरल वीडियो में इस बात का दावा किया जा रहा है कि आर्यन खान के चश्मे के नीचे ड्रग्स छुपा था और ड्रग्स छुपाने का जो वीडियो है वो भी लीक हुआ है और किस तरीके से क्रूज शिप के अंदर में आर्यन खान जा रहा है उसका भी वीडियो सामने आ गया है। दोस्तों, आपको तो पहले ही मैंने बता दिया कि किस तरीके से एनसीबी को इस बात की खबर लगी कि क्रूज शिप में बड़ी पार्टी होने वाली है, वहां पर शाहरुख खान का बेटा भी मौजूद रहेगा और ड्रग्स की पार्टी होगी। ये बात एकदम पक्की थी, इसलिए टिकट कटाकर आम यात्री के रूप में एनसीबी के अधिकारी उस क्रूज शिप में सवार हो गए और फिर बीच समुद्र में पार्टी शुरू हो गई। लेकिन पार्टी शुरू होने के बाद किसी को भी इस बात की कानो कान खबर नहीं थी कि आखिर आर्यन, आर्यन खान कहां पर है। 1400 लोग उस शिप में सवार थे, ये बातें सामने आ रही है। 1400 लोगों में आर्यन खान को कैसे पकड़ा जाए, कैसे देखा जाए, उसकी जानकारी कैसे मिले, ये तमाम बड़े सवाल थे। इसलिए एनसीबी के अधिकारी शिप के मैनेजर के पास गए, लेकिन शिप मैनेजर के पास भी इस तरह का कोई भी डाटा नहीं था जिससे जाहिर हो कि किस कमरे में आर्यन खान रह रहा है, उनका दोस्त रह रहा है, कहां पर उनकी पार्टी चल रही है, किसी बात की खबर नहीं थी। लेकिन एनसीबी की पैनी नजर ने आर्यन खान को कैसे गिरफ्तार किया यह भी जान लीजिए। आपको बता दें कि वो शिप कई मंजिला था, किस मंजिल पर आर्यन खान है इस बात की खबर नहीं थी, लेकिन एक एनसीबी अधिकारी को उनका चेहरा दिख गया। जी हां, खबर यह आ रही है कि एनसीबी अधिकारी को घूमते घूमते उनका चेहरा दिख गया और वो फर्स्ट फ्लोर नहीं बल्कि तीसरे फ्लोर पर आर्यन खान ड्रग्स की पार्टी कर रहा था। ड्रग्स की पार्टी उन, उन्हें करने दिया गया। वो नशे में थे। नशे के बाद वो पार्टी में जाने वाले थे और एक कमरे को, कमरे के ताले को वो खोल रहा था और उसके पीछे एनसीबी के अधिकारी खड़े थे। आर्यन को पता नहीं था कि ये एनसीबी के अधिकारी हैं, सिविल ड्रेस में थे, आम यात्री की तरह थे। जैसे ही आर्यन कमरे के अंदर घुसा कपड़ा चेंज करने के लिए ताकि वो पार्टी के लिए जा सके, उसी वक्त उसी वक्त आर्यन के साथ उस कमरे में एनसीबी के अधिकारी भी घुस गए और अंदर से दरवाजा लॉक कर दिया। फिर फिर कहानी शुरू हुई। जी हां, दरवाजा लॉक करने के बाद आर्यन खान पूरी तरीके से घबरा गया। वो नशे में था। बताया जा रहा है कि आर्यन खान ने एनसीबी के अधिकारियों को गालियां तक दी और उनका दोस्त भी उनके साथ मौजूद था। आर्यन खान के चश्मे के नीचे ड्रग्स मिला। इस बात की जानकारी एनसीबी के सूत्रों के हवाले से आ रही है। यह बात मीडिया में पूरी तरीके से तैर रही है और चश्मे के नीचे किस तरीके से ड्रग्स छुपाया गया इसकी भी जानकारी अब लीक हो रही है। जी हां, एनसीबी के अधिकारियों ने आर्यन को तो गिरफ्तार किया ही, वहां पे उनका दोस्त जो था, उनका दोस्त भी पूरी तरीके से घबराने लगा। जब एनसीबी के अधिकारियों ने उस लड़के की पूरे शरीर की जांच पड़ताल करनी शुरू की तो उनके जूते के अंदर में ड्रग्स मिला। जी हां, आर्यन खान के चश्मे के नीचे ड्रग्स और उनके दोस्त के जूते के नीचे ड्रग्स। और ड्रग्स कहां मिला यह भी जान लीजिए। आर्यन खान के एक बैग में भी ड्रग्स मिला, यानी कि क्लियर है कि आर्यन खान पूरी तरीके से ड्रग्स से लैस था और ड्रग्स का नशा किया हुआ था, इसलिए एनसीबी ने उन्हें गिरफ्तार किया। महज आठ लोगों को गिरफ्तार किया। चौदह सौ लोग उस क्रूज शिप में सवार थे, लेकिन आठ लोगों को ही गिरफ्तार किया गया। हो सकता है कि ड्रग्स मामले में उन बाकी लोगों की कोई संलिप्तता ना हो, लेकिन जांच होनी चाहिए। इस पूरे मामले की जांच होने के बाद वाकई में असली सच्चाई सामने आएगी कि क्या वाकई में आर्यन खान दोषी हैं, उनके दोस्त दोषी हैं। अगर अगर दोषी पाए जाएं तो उन पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। आर्यन खान की काली सच्चाई के बारे में सबको बताना चाहते हैं तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।